हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे Exercise 6.2 का Question number 5। तो Question number 5 क्या कहता है, फाइंड द सम। यहाँ पे हमारे दो पार्ट्स दे रखे हैं और हमें इनका सम फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पे पहले हम ए वाला पार्ट देख लेते हैं, सॉल्यूशन ए। सबसे पहले तो हम इसका ब्रैकेट हटा लेते हैं। तो ब्रैकेट हम किस तरह से हटाएंगे, यहाँ पे ये माइनस है तो इसको हम ऐसे ही लिख लेते हैं माइनस सेवन। यहाँ पे ये प्लस है, ये माइनस है, प्लस माइनस माइनस आ जाएगा, ये माइनस का नाइन हो जाएगा। इस प्लस फोर को ऐसे ही लिख लेंगे प्लस सिक्सटीन। अब यहाँ पे इन दोनों नंबर को हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे, क्योंकि यहाँ पे दोनों साइन क्या है, सेम है, ये भी माइनस का ये भी माइनस का है। तो सेवन और नाइन को अगर हम ऐड करें तो क्या आएगा हमारा, सिक्सटीन। यहाँ पे हम सिक्सटीन लिखेंगे। इसके आगे साइन कौन सा लगेगा, जो इनमें से बड़े नंबर का साइन है, और बड़े नंबर का साइन क्या है, यानी नाइन का साइन है माइनस, तो यहाँ पे माइनस लगेगा, प्लस का फोर प्लस का सिक्सटीन, इसको ऐसे लिखेंगे। इसके बाद हम क्या करते हैं, यहाँ पे इन दोनों को देख लेते हैं। अब देखो यहाँ पे ये माइनस का ये प्लस का है, तो हम क्या करेंगे, सब्सट्रैक्ट करेंगे। तो 16 में से 4 जाएगा तो कितना बचेगा, 12 बचेगा। और इससे पहले साइन कौन सा आएगा, जो बड़े नंबर का साइन है, बड़ा नंबर क्या है 16, 16 का साइन क्या है माइनस, तो यहाँ पे माइनस आएगा, प्लस का 16। अब यहाँ पे देखो ये माइनस है ये प्लस है, तो क्या करेंगे हम, सब्सट्रैक्ट करेंगे। तो 16 में से अगर 12 जाएगा तो कितना बचेगा, 4 बचेगा, 4 लिखेंगे। और साइन कौन सा आएगा, जो बड़े नंबर का साइन है, और बड़ा नंबर कौन है 16, 16 का साइन प्लस है, तो इसका मतलब ये प्लस का 4 आएगा। तो इसका आंसर हो गया प्लस फोर। बी वाला देख लेते हैं। तो यहाँ पे पहले हम इसके ब्रैकेट हटा लेते हैं, ये 37 को 37 लिख लेंगे। यहाँ पे प्लस है ये माइनस है, प्लस माइनस माइनस आएगा, माइनस का 2, ये प्लस है ये माइनस है, प्लस माइनस माइनस आएगा 65, ये प्लस है ये माइनस है, प्लस माइनस माइनस का 8। अब यहाँ पे पहले हम इन दो नंबर को देख लेते हैं, इसको हम क्या करेंगे, सब्सट्रैक्ट करेंगे। तो 37 में से 2 जाएगा, कितना बचेगा हमारा 35, तो इसको 35 लिख लेंगे, इस 65 को ऐसे लिख लेंगे, इस 8 को भी हम ऐसे ही लिख लेंगे। अब यहाँ पे हम इन दो नंबर को देख लेते हैं। अब यहाँ पे देखो 35 हमारा पॉजिटिव है और 65 निगेटिव है, तो इसका मतलब हम इसको सब्सट्रैक्ट करेंगे। 65 में से 35 जाएगा तो कितना बचेगा हमारा, 30 बचेगा। यहाँ पे हम 30 लिख लेंगे। इसके आगे साइन कौन सा लगेगा, जो इसमें बड़े नंबर का साइन है, और बड़ा नंबर क्या है 65, इसका साइन क्या है माइनस, तो ये हमारा माइनस आएगा। फिर माइनस एट को ऐसे लिख लेंगे। अब यहाँ पे क्या ये माइनस का ये भी माइनस का, तो ऐड करेंगे। 30 में 8 ऐड करेंगे, क्या आ जाएगा 38। साइन कौन सा आएगा, माइनस का, क्योंकि यहाँ पे बड़े नंबर का साइन माइनस है। तो बी वाले पार्ट का आंसर हो जाएगा माइनस थर्टी एट। लास्ट पार्ट था, क्वेश्चन समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।